नमस्कार आप इंडिया के अंदर रहते हैं यह बिल्कुल पॉसिबल नहीं है कि आपने एम्यू को ना सुना हो अलिगएड मुस्लिम यूनिवर्सिटी अधि देश के हर यूद के चेरे पर है एम्यू जाना है अधिर फुल्थ घुलास हर को इस्टूडיח हैं और आपने सुना हूंने चाहते हैं अक्रफाज के बिल्कुल पिर विप्सक्राइब उसने पिर इंडिया के हर एक यूध को बता है एम्यू अकिरकार यह बना के से कैसे यह हर यूध के चेरे पर चागिया देश मेनी पूरे वर्ड के अंदर एम्यू की आज एक शाख है इसके कुछ आज पन प्रेंडिंग के बारे में बात करेंगे आखि यह popular हो गया और अगर को लिजिज जैसे क्या कर सकते हैं ताकि वह भी जो ऐसे को लिजिजों से जैसे प्रोपेशरली हो जाए राइच चलिए देखते हैं दोस्तों एम्यू का सबसे पहला था यूई एपी प्रोसेश यूनिक अक्सिलेंस एडमिशन प्रोसेश एम्यू का यह जिसके साथ नंबर या आठ नंबर आ रहे हैं उसको दस नंबर तक पहुचाना बहुत असान है तो उन्होंने वही अपनाया टेस्ट प्रोसेश लागू किया जिसके जितने जैदा मांक्स आ रहे हैं उसको लेंगे इसका सबसे अच्छा उप्शन इडिया के अंदर यह दे की प्रोसेस के तुरू गुजरना पड़ेगा वह एक यूनीक एडिमेशन प्रोसेस अगर आप टेस्ट के अंदर लंबर लेके आ रहे हैं देन आपको एडिमेशन मिलेगा अगर नहीं ला रहे हैं तो आपको कोई बेडिमेशन नहीं दिया जाएगा जैए आप कितने ही को या मुसलिम वह एक अपना करियर डावलब कर सके इंडिया बेसिकली उस टाइम पे जो है कोलेज बहुत कम हुआ करते थे अगर हुआ भी करते थे तो बहुत बड़े बड़े लोगों के लिए थे नॉर्मेल लोगों को मुसल्मानों को वहाँ पर एडिमेशन नहीं दिया काल्चरल इवेंट्स की तो यहां पर बहुत सारी जो है काल्चरल कम्यूनिटीज कड़क की जाती है जैसा कि यहां पर जो एडिमिशन अक्सिलेंस प्रोसेस किया गया जिसे जो देश की हर कोने-कोने से जो बच्चे हैं तो बच्चे हैं जो एंट्रेंस एक्जाम देके आ हैं वह स्कोले का मनेती हैं बहुत बड़ी बड़ीनीन कम्यूटिज बनती यह कोई किसी से राश्टर से आ रहे हैं को हुए कोई का से सर्ष से आ रहे हैं कुछ बद्रास कि वद्सक्राइसों को Finanz मेरुखते बहुत सारी पार्वल्यूट इवेंस होते हैं बड़ी माहीं एक स्टूडेंट को देखने को मिलती है इस्टूडेंट का एक यहां पर बहुत बड़ा यूस्पी है वह है एकेडिमिक एक्सिलेंस हाले कि जो ललू-लाल कोलीजी दोते हैं जो चमडी-चोड जो कोलेजी दोते हैं वह क्या करते हैं वह जो प्रॉपेसर लेकर आते हैं वह बीटे किसि ने किया हां यहां तुनिया। कि ठीक तो आजा पर बढ दे इसकंड लागकर आते हैं उसको फुद को इतनी एकजाम देनी पड़ती है इतन ज्यादा इंते पराइश करते करते बैसे तब जाता है कि जिए और पोर को ब्याइडा हैं करते हैं ताकर स्थूडेंट को बहुत ही ज्यादा है यो सरी सालोग को तो काफी ज़्याप फाइदा मिलता है इसके साथ ही यहँ पे न एक बोट बड़ी खावत है कई जाते है वह सारी स्टूडेंट प्रोपेशर जो है वह कल्चरल इवंट भूल जाते प्रोपेशर यह वो कभी भी चुडेंट की अटेंडेंटस नहीं भूल दे विला 75% उसके अटेंडेंटस नहीं है नहीं नीदाने पड़ेगी इतने इतना स्टिक्स है आप माल सब्सक्राइब को बहुत अच्छी मिल जाती है क्लास्रूम्स की बात की जाए लगाता है इनको फंडिंग मिलती है तो हो सकता है फ्यूचर के अंदर जल्द इनको सब्सक्राइब किया जाए अगर एक साथ सारी के सारी स्टूडेंट धरने पर बैठ जाए तो यह जो पुलिस की भी धजियां उड़ा देते हैं ऐसा भी बहुत बार देखा यह ऐसे को लिजों के अंदर इसके साथ यहां के जो प्रोपेशर है वह बहुत ही ज़्यादा अच् कर पा रहे हैं आज अगर की बात की जाए तो के स्टूडेंट चाहिए एक्टी में हो चाहिए वह पॉलिटीशन हो चाहिए वह रिशर्च हो चाहिए वह बड़ी-बड़ी मन्सी कंपनी जो काफी अच्छे एच्छे देखने को मिल रहे हैं इसके साथ एकर एड़मिशन प् सप्लाइ करते हैं आप अगर जाना चाहते हैं आप भी सीवटी का टेस्स दे सकते हैं इसके साथ तीन लाग से ज्यादा स्टूडेंट के अंदर सलेक्ट करते हैं हाला कि आप अगर सीटों की बात की जाए तो ऑल्मोस्ट थ्टी-थाउजंड प्लस सीटें याँ आपे अव बहुत अच्छा दिखने को मिलता है इस्टुडेंट जो एकदम खिलकुल आते वह रहते हैं होस्तल पेसिलिटीज काफी इच्छी मिलती है इस्टुडेंट प्रोडेक्शन बहुत अच्छा होता है तो आपके लिए बहुत अच्छा केरियर ओप्शन हो सकता है अब भी इसकी गाइडेंस कांस्लिंग प्रोग्राम जोइन कर सकते हैं डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक दे रहे हैं धन्यवाद थैंक्यू श्वमज